सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते।
हेलो माय यूट्यूब फैमिली, जय माता दी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज है दुर्गाष्टमी और अभी टाइम हो रहा है सुबह के करीबन पाँच बज रहे हैं। सुबह पाँच बजे से आज अपने ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ। और आजकल सुबह जब उठती हूँ ना तो आँखें मेरी थोड़ी सी सूजी सूजी सी रहती है, क्योंकि नींद पूरी नहीं हो रही है। आठ दिन से रात को लेट सोना, सुबह में जल्दी उठ जाना, इस तरह का कुछ माहौल है। पर मैं बहुत ज़्यादा जो है इंजॉय करती हूँ इन दिनों को। नींद पूरी चाहे ना हो पर बहुत अच्छा लगता है। सच बताऊँ ना, दिल को बहुत ही ज़्यादा सुकून सा मिलता है ये सब करने में, बहुत अच्छा लगता है। तो जो भी जुड़ाव जिनका है वो समझ जाएंगे कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। जिनका अपने इष्ट के लिए, अपने चाहे देवी मैया हो, चाहे किसी भी भगवान जी के लिए जो दिल से जुड़े हुए उन, उनसे महसूस करते हैं ना खुद को, उन्हें पता होगा कि कितना अच्छा लगता है ये सब करना। <laughs> ठीक है, चलो खैर दिन की शुरुआत हो चुकी है और आज सुबह उठते ही मैंने सबसे पहले बर्तन खड़काने शुरू कर दिए हैं। क्यों? क्योंकि मैं थोड़ा सा लेट हो गई हूँ उठने में और मैं चाह रही हूँ कि पतिदेव जल्दी उठ जाएं आज थोड़ा सा और मेरी हेल्प कर दें। तो इस वजह से मैंने सबसे पहले बर्तन लगाए ताकि बर्तनों की खड़बड़ाहट सुन के जो है वो उठ जाएँ। और उन पहले मैंने उठाया था उनको पर वो उठे नहीं, वो बोले मैं पाँच दस मिनट और सो रहा हूँ, पाँच दस मिनट और सो रहा हूँ। तो मैंने जो है बर्तन लगाना शुरू कर दिया, तो वो बर्तनों की आवाज़ से जो है फिर उनको नींद नहीं आई, वो भी जल्दी उठ गए। और खैर दोनों ही करते हैं मिलकर उठकर पूजा की तैयारी सुबह सुबह, अकेले से तो सब कुछ हो पाना मुश्किल हो जाता है। और इधर बुलबुल भी आज जल्दी उठ गई है क्योंकि दुर्गा अष्टमी है, आज इसकी भी पूजा घर पे भी होगी और ये ताऊ जी के घर भी जाएगी, तो उसको भी जो है मैंने नहाने भेज दिया। और सुबह सुबह उसके नखरे शुरू हो गए हैं कि ये मुझे नहीं पहनना है, ये पहनना है, ये वो पहनना है। खैर आज माता रानी है तो आज उसको मैं कुछ कह भी नहीं सकती, डांट भी नहीं सकती, उसको बहला फुसला के नहाने भेज दिया है। और इधर मैं आ गई थी नहाकर प्रसाद की तैयारी करने। प्रसाद की तैयारी मैंने कर भी ली और जल्दी जल्दी मैंने ना, मैंने मोबाइल ऑन करना ही भूल गई, कैमरा ऑन करना ही भूल गई आज तो। तो रेसिपी आज मैंने आप लोगों को नहीं बताई है। वैसे रेसिपी क्या ही बताऊँ यार, कुछ लोगों को बड़ा तकलीफ़ भी रहती है कि रेसिपी मत दिखाया करो आप, हमें आता ही है सब कुछ। चलो जी ठीक है, अच्छी बात है आप लोगों को आता है तो <laughs> मैंने आज नहीं दिखाई, नहीं क्या मैं तो दिखाना चाहती थी पर वो मैं कैमरा ऑन करना ही भूल गई थी। खैर मैंने आज चने की सब्ज़ी, आलू की सब्ज़ी, खीर, पूरी, हलवा जो भी प्रसाद के लिए बनता है वो सब कुछ बना लिया है। और इधर बुलबुल तैयार हो गई है।
सभी को दुर्गाष्टमी की ढेरों शुभकामनाएं मेरे और मेरे पूरे परिवार की तरफ से। माता रानी सब पर अपनी कृपा बनाए रखे और सबको खुश रखे, यही मेरी कामना है। तो बस अब तैयार हो गई हूँ और अब करेंगे पूजा। फटाफट पहले पूजा कर लेते हैं, उसके बाद करेंगे देवी पूजन। और देवी पूजन आज अष्टमी को ही कर रहे हैं, मैंने जैसे पहले बताया था। छुट्टी तो नहीं है, हालांकि आज भी नहीं है बच्चे की छुट्टी, कल भी नहीं है, पर आज तो फिर भी जो है देवियाँ मिल जाती है, कल नहीं मिलती, आज भी बड़ी मुश्किल से ही मिलेगी, ढूंढ ढूंढ के लाना पड़ेगा देवियों को। तो चलिए अब ज़्यादा बातें नहीं करती क्योंकि इतना टाइम नहीं है। और चूड़ियाँ पहन ली है, साड़ी पहन ली है जो कल लेकर आई थी नई नई, और बस फटाफट जल्दी से तैयार हो गई हूँ। सोचा तो था चेंज करूँगी पर इतना टाइम नहीं है, लेट हो रही है। तो चलिए पहले कर लेते हैं पूजा और फिर मिलती हूँ आप लोगों से थोड़ी देर में।
बुलबुल चली गई है ताऊ जी के घर देवी पूजन करवाने के लिए, क्योंकि वहाँ पे हर साल जो है दुर्गा अष्टमी को ही देवी पूजन होता है। हम लोग नवमी पे करते हैं, पर इस बार हमने <laughs> और ये सोच के अष्टमी को कर लिया कि देवियाँ मिल जाए, देवियों की छुट्टी रहती है, पर इस बार छुट्टी नहीं है, पता नहीं क्यों। हर साल जो है छुट्टी होती है बच्चों की स्कूल की, पर इस बार छुट्टी नहीं हुई है। बुलबुल की भी आज हमने स्कूल जो है मिस ही करवाई है, उसकी छुट्टी नहीं थी। और हाँ, किसी सब्सक्राइबर ने कहा भी था कि जो काली माता की पूजा करते हैं वो दुर्गा अष्टमी को नवरात्रे उठा लेते हैं, और जो दुर्गा हाँ जो दुर्गा मैया की पूजा करते हैं वो नवमी को करते हैं। इस तरह से उन्होंने मुझे बताया था। देखिए मुझे ध्यान नहीं है ये सब कुछ तो, पर हमारे यहाँ पे जो दुर्गा नवमी की ही पूजा करते हैं। पर हमने फिर वो ये कि सोच लिया था कि और कन्याओं को जो है न्योता भी दे दिया था, तो इस वजह से हमने फिर अष्टमी को ही कर ली। पतिदेव बोले कोई बात नहीं, अगली बार जो है नवमी को कर लेंगे, क्योंकि ये पता नहीं था ना कि छुट्टी होगी नहीं। खैर चलो, मैंने तैयारी कर दी है, पतिदेव कर रहे हैं पूजा की तैयारी। हमारे यहाँ पर पूजा में थोड़ा सा टाइम लगता है, इस वजह से बुलबुल को पहले ताऊ जी के घर भेज दिया था पूजा करने के लिए। और यहाँ पे मैं प्लेट साफ़ कर रही हूँ कन्याओं के लिए, भोजन के लिए। खाएंगी तो वो थोड़ा थोड़ा, क्योंकि आज जो है बहुत घरों में उनका पूजन होता है। तो बस यहाँ पे मैं और पतिदेव कर रहे हैं पूजा। और जोत जो है हम पूरे नौ दिन नहीं लेते। किसी ने पूछा था पूरे नौ दिन जो है जोत लेते हो क्या? नहीं जी, पूरे नौ दिन हम जोत नहीं लेते, हम सिर्फ अष्टमी नवमी को जोत लेते हैं। पर इस बार हमने अष्टमी और नवमी दो दिन लिए। और कुछ लोग जो है पूरे नौ दिन माता रानी की जोत लेते हैं। तो हमारे यहाँ पे इसी तरह से होती है पूजा। बुलबुल आ गई है वहाँ से पूजा करवा के। अब हम लोग करेंगे आरती और उसके बाद होगा कन्या पूजन। पूजा, आरती, जोत सब कुछ कर लिया है और जोत बहुत जल्दी आ गई थी। तो कहते हैं, ऐसे मैंने सुना है, मेरी दादी कहती थी कि अगर जोत जो है जल्दी आ जाए तो इसका मतलब ऐसा होता है कि माता रानी जो है आपकी पूजा भावना से बहुत ज़्यादा खुश है और उन्हें अच्छा लगा तो वो जल्दी आ जाती है। मतलब मेरी दादी कहती थी जब हम छोटे थे। और मेरे मायके में तो जो है ना रोज़ नौ दिन जो है जोत लेते थे, इस तरह से होता था। पर वही है ना, ससुराल में तो और सिर्फ नवमी को जोत लेते हैं। तो आज हमने अष्टमी देवी पूजन किया है तो आज भी हमने जोत ले ली थी। और यहाँ देवियाँ भी आ गई है और अब मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को कि मैंने आज क्या क्या बनाया है। तो रेसिपी अगर आप कहोगे तो ये सब चीज़ें कल भी बनेगी तो मैं शेयर कर दूँगी जिनको रेसिपी देखनी होती है। तो बस खीर बनाई है और हलवा बना है, चने बने हैं, आलू की सब्ज़ी बनाई है। वैसे ज़रूरी नहीं होती है, पर वो ये बच्चों को पसंद आती है आलू की सब्ज़ी इस वजह से। और पूरियाँ बना ली थी, मैंने पहले ही बना के रख दी थी। मुझे लगा बच्चे जो है माता रानी जो है देवियाँ आने ही वाली हैं, पर आने में लेट हो गया क्योंकि आज बहुत घरों की मेहमान होती है ये छोटी छोटी सी देवियाँ, छोटा सा तो पेट होता है <laughs> और वो भी, और इनको काफ़ी घरों में जो है जाना होता है। तो बस कुछ देवियाँ तो आ गई है, कुछ देवियों का अभी भी इंतज़ार ही हो रहा है। और जब सब लोग आ जाएंगे तब एक साथ पूजा करेंगे। तो मैंने पूरियाँ बना के रख दी थी, पर वो ठंडी हो गई है, पर जब बच्चे आ जाएंगे तो मैं गर्म बना दूँगी। वैसे पतिदेव तो कह रहे थे बच्चों से गर्म खाई नहीं जाएगी तो पहले ही बना के रख दे। और इधर पतिदेव भी मेरी हेल्प उन्होंने कर दी, उन्होंने सारी जो है प्लेट लगा दी और आ गई हैं देवियाँ। हाँ जी, <laughs> नौ को बुलाया था और आज हम पे तो अच्छी कृपा हुई, विशेष ही कृपा हुई कि देवियाँ जो है और खूब सारी आ गई हैं। तो अच्छा लगा सबको देख के। बस अब भोजन कर रही हैं ये। देवियाँ खाती कुछ भी नहीं है, थोड़ा थोड़ा सा प्लेट में डाला था, एकदम थोड़ा थोड़ा सा, बिल्कुल एक जो है पीस आलू की सब्ज़ी का डाला था, थोड़े से चने, थोड़े सा हलवा, सब कुछ चीज़ें थोड़ी थोड़ी सी दी थी, पर बच्चों से नहीं खाया जाता है क्योंकि बच्चे सुबह सुबह जल्दी ही निकल जाते हैं। मुझे आज भी याद है जब मैं भी छोटी थी ना, तो करीबन पाँच पाँच छः छः घरों में जो है ना खाना खा के आते थे और इतना खुश हो जाते थे जिस दिन नवरात्रे होते थे सुबह सुबह। वैसे भी हम नौ बहनें थी तो सब लोग मिलजुल कर जो है इकट्ठी होकर सुंदर सुंदर तैयार होकर जो है निकल जाती थी और बड़ा अच्छा लगता था नवरात्रों में मुझे भी। तो बस आज बच्चों को देखकर मुझे अपना बचपन याद आ गया। खैर अभी हमने जो है पूजा कर ली है और जो टिफ़िन वगैरह लेकर आए थे गिफ्ट बच्चों को वो दे दिए, सबसे आशीर्वाद ले लिया है। और यहाँ पे मैं फ़ोटो क्लिक कर रही थी तो पतिदेव जो है सबको एडजस्ट कर रहे थे क्योंकि बच्चों को झूला बड़ा पसंद आता है। जो भी बच्चे आते हैं मेरे घर में, मेरे बच्चों को हालांकि नहीं पसंद है, उनका शौक़ ख़त्म हो गया है झूले पे बैठने का, क्योंकि वही है कि घर पे जो चीज़ रहती है बच्चे बोर हो जाते हैं उससे, पर जो बच्चे आते हैं घर पे उन्हें बड़ा शौक़ रहता है। तो
पता चल रहा ना हमारे घर देवी मैया आई है, ये देखो सारे जो टेडी बियर थे ना सारे <laughs> नीचे आ चुके हैं। बुलबुल कभी इनको उतारती भी नहीं है, अकेले खेलती है तब। और अब सारे बच्चों ने मिलके और खूब मस्ती करी है। खैर हो गया है देवी पूजन अच्छे से, और अब पहले तो हम करेंगे पाठ और उसके बाद हमारा खाना पीना होगा। थक गए आज तो सुबह से।
निक्कर तो पहन ही रखा है।
गर्मी हो गई, अजीब सा मौसम है, सुबह ठंड और दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है।
किसी ने मुझसे पूछा था कि जब भी मैं पूरियाँ वगैरह बनाती हूँ तो मैं जो है सर पे पल्लू क्यों लेती हूँ, क्योंकि हमारे पुराने कहते थे कि जब भी तेल का कोई भी काम करो ना तो सर पे पल्लू ले लो तो तेल थोड़ा कम जलता है, <laughs> ठीक है, ये पुराने लोग कहते थे, तो उसी को जो है फॉलो करते हैं। इसी वजह से मैं तेल का जो भी काम करती हूँ तो मैं जो है सर पे पल्लू ले लेती हूँ ताकि तेल थोड़ा कम जले। और खैर अब बस फटाफट जो है पूरियाँ बना लूँगी, जो आटा रह गया है उसकी। और मेरी जेठूती और मेरी जेठूती का बेटा यानी मेरा दोहिता, वो भी आया हुआ है, तो वो लोग भी आए हैं खाने पे और उनके लिए मैंने प्लेट लगा दी। आ जाइए आप लोग भी खा लीजिए, प्रसाद ले लीजिए माता रानी का। तो बस उनके लिए मैंने प्लेट लगा दी है और कुछ देवियाँ जो है वापस आ गई हैं। <laughs> बुलबुल ने उनको बुला लिया था कि मेरे साथ खेलने वापस आ जाना, तो कुछ बच्चे जो वापस आ गए, तो बस बच्चे जो है खेल रहे हैं और मैं बना रही हूँ यहाँ पे। हाँ, खाना मैंने प्लेट लगा दी है इन लोगों के लिए। तो ये मेरी जेठूती है और ये मेरा दोहिता है। तो बस वो लोग आ गए थे और उसके बाद मैंने कुछ भी शूट नहीं किया था दिन में, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी। तो बस खाना खाया और रेस्ट किया। और अभी सीधा आप लोगों से शाम के टाइम मिल रही हूँ। शाम का भी क्या, रात के करीबन सात बज रहे हैं और हम लोग जा रहे हैं दुर्गा मंदिर। आज दुर्गा अष्टमी को जो है मंदिर जाते हैं, जब नवरात्रि शुरू होते हैं फर्स्ट डे भी हम मंदिर जाते हैं और दुर्गा अष्टमी को भी जो है मंदिर माता रानी के दर्शन करने जाते हैं। तो बहुत भीड़ रहती है और <clears throat> इस एरिया में तो जाम लग जाता है, जाम लग जाता है, सॉरी जाम नहीं जाम लग जाता है, क्योंकि यहाँ पे रेलवे वो लाइन है तो यहाँ पे ट्रेन जाती है तो फाटक बंद हो जाता है। तो वहाँ पे थोड़ी देर वेट किया और उसके बाद अब आ गए मंदिर। और जी ये था मेरा दुर्गाष्टमी व्लॉग। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। आने वाले दिनों में और भी अच्छे अच्छे वीडियोस और ब्लॉग्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे मेरे चैनल पे। इसी के साथ करूँगी इस वीडियो को यहीं पर एंड, फिर मिलूंगी एक नए व्लॉग में। जय माता दी।